नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रविंद्र सिंह और आप देख रहे हैं गेट चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं कि आप किस तरीके से क्रॉसओवर को amplifier साथ कनेक्ट कर सकते हैं। पूरी डिटेल में आपको बताऊंगा। तो इसमें हम लोग एकदम सिंपल स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा सिंपल सेटअप किस तरीके से आप कर सकते हैं, डीजे के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा कि हमारे चैनल का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों कनेक्शन बताने से पहले मैं आपको इस क्रॉसओवर के बारे में कुछ बता देता हूँ। तो इसका फ्रंट पैनल में आप देख सकते हैं, ये जो क्रॉसओवर है ये आपका थ्री वे क्रॉसओवर है। ये टू वे में भी आप इसको चला सकते हैं और थ्री वे में भी चला सकते हैं। जिनको नहीं पता है थ्री वे और टू वे क्या होता है मैं बता दूं। जैसे कि हमारा speaker होता है जो मिड का बॉक्स होता है जिसको हम लोग टॉप बोलते हैं, तो वो उसमें क्या रहता है आपके एक दो मिड लगे रहते हैं और एक ट्वीटर लगे रहता है, तो वो टू वे हो जाता है क्योंकि उसमें क्या है दो अलग अलग फ्रीक्वेंसी के स्पीकर्स लगे रहते हैं, ठीक है। मतलब एक आपका जो एल एफ ड्राइवर हो गया और एक जो दूसरा है आपका एच एफ ड्राइवर हो गया, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पे भी है, इसमें आपको थ्री वे का मतलब ये होता है कि लो, मिड और हाई, ठीक है, ये होता है थ्री वे। मतलब आप लो के लिए बेस कनेक्ट कर लीजिए, मिड में जो आपका जो टॉप रहता है उसको कनेक्ट कर लीजिए और जो हाई है वो अलग से आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैं आपको बेसिक आपको बताता हूँ क्या क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें दो चैनल दिया रहता है, ये वाला लेफ्ट चैनल है जिसको चैनल वन बोलते हैं और ये वाला राइट चैनल जो है चैनल टू है, ठीक है। और एक subwoofer के लिए अलग से यहाँ पे सेपरेट वॉल्यूम ट्यूनर दे दिया है और यहाँ पे आप एक एक्स्ट्रा subwoofer connect कर सकते हैं, ठीक। तो ये वॉल्यूम कंट्रोल्स है जो लाल वाले नॉब आपको दिख रहे हैं और उसके ऊपर क्लिपिंग दिखाएगा, यहाँ पे एक एलईडी लगे रहता है। और क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी आप जब म्यूज़िक प्ले करेंगे तो अपने आप इसको सेट कर सकते हैं, जिससे आपका जो लो या हाई जो रहता है अपने हिसाब से आप उसको सेट कर सकते हैं। बाकी यहाँ लो, मिड और हाई के लिए आपको वॉल्यूम मिल जाता है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कनेक्शन के बारे में। तो दोनों का बैक पैनल आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्रॉसओवर और amplifier का। तो मैं एक बार क्रॉसओवर का बैक पैनल के बारे में कुछ कुछ बता देता हूँ। जैसे कि लेफ्ट साइड में आपको कॉर्ड मिल जाता है कनेक्ट करने के लिए, जो सप्लाई सेक्शन है वो मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे इनपुट और आउटपुट दिया है। इनपुट में यहाँ पे आप मिक्सर से जो आउटपुट आएगा उसको आप यहाँ पे इन कर सकते हैं एक्सएलआर केबल के थ्रू, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो देखिए यहाँ पे दो इनपुट है, जैसे मैंने बताया दो चैनल का ये क्रॉसओवर रहता है। तो ये चैनल वन में आप लेफ़्ट साइड का जो आपका जो मिक्सर से आता है वो वो वाला डाल सकते हैं इनपुट, और उसके बाद राइट चैनल का इस चैनल टू में डाल सकते हैं, ठीक है। इस हिसाब से आपका जो इनपुट है वो कंप्लीट हो जाएगा। इनपुट आने के बाद ये अपने हिसाब से जो भी आपका फ्रीक्वेंसी वो सेट कर लेगा लो, मिड और हाई के हिसाब से, ठीक है। अब देख सकते हैं यहाँ पे नीचे दो ये दो बटन दिए रहते हैं दोनों चैनल में। देखिए यहाँ पे एक यहाँ पे देख सकते हैं और एक यहाँ पे देख सकते हैं। ये जो दो बटन है दोनों सेम चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है, वो है टू वे और थ्री वे में सेलेक्ट करने के लिए। अगर आप टू वे यूज़ करेंगे तो आपका सिर्फ लो और मिड काम करेगा और हाई काम नहीं करेगा, और अगर आप थ्री वे में करेंगे तो लो, मिड और हाई तीनों काम करेगा, ठीक है। तीनों का कनेक्शन का प्रोसेस सेम है, बस आपको amplifier में इसका जो आउटपुट है वो देना रहता है। तो जो आउटपुट है यहाँ पे आप एक्सएलआर केबल कनेक्ट करके आपके जो, जैसे मान लीजिए अगर आपको लो कनेक्ट करना है तो नीचे वाला amplifier लो के लिए अगर यूज़ करेंगे, मतलब जो बेस है हमारा, तो यहाँ क्या करेंगे आप एक्सएलआर केबल लो एक चैनल में कनेक्ट करेंगे और दूसरे चैनल में भी कनेक्ट कर लेंगे।
और इसमें मान लीजिए पाँच पाँच सौ वाट के दो बेस कनेक्ट करना है तो इस साइड पाँच सौ वाट, इस साइड पाँच सौ वाट। और उसके बाद क्या करेंगे आप, यहाँ से जो केबल है उसको ये जो amplifier के चैनल वन है, मतलब क्रॉसओवर का चैनल वन से amplifier के चैनल वन में आप डायरेक्ट कनेक्ट कर देंगे। जो इनपुट रहता है इसका इनपुट में कनेक्ट करेंगे, क्रॉसओवर का आउटपुट amplifier के इनपुट में कनेक्ट करेंगे। उसी तरीके से दूसरे चैनल में भी सेम करेंगे, क्रॉसओवर का सेकंड आउटपुट amplifier के सेकंड चैनल के इनपुट में डालेंगे, ठीक है। इस तरीके से आपका जो लो का कनेक्शन है क्रॉसओवर के साथ वो कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद जो डायरेक्ट आपका amplifier से जो आप कनेक्ट करते हैं speaker, वो कनेक्ट कर सकते हैं स्पीकॉन के थ्रू, और आपका जो लो जो बेस है वो आपका रेडी हो जाएगा, ठीक है। तो लो वाला सेक्शन कंप्लीट हो गया। उसके बाद मिड की बात करें तो मिड में भी सेम प्रोसेस है। अगर मान ले अगर ये जो amplifier है ये इसमें आपको मिड कनेक्ट करना है, हज़ार हज़ार वाट का मिड कनेक्ट करना है, तो एक चैनल में आप हज़ार वाट कनेक्ट करेंगे, एक चैनल में हज़ार वाट कनेक्ट करेंगे। तो आप क्या करेंगे, मिड को डायरेक्ट आप इसमें इन, इन कर सकते हैं, यहाँ जो इनपुट या चैनल वन का इनपुट है वहाँ डाल दीजिए, और दूसरे चैनल का मिड को आप दूसरे चैनल के amplifier के दूसरे चैनल में आप इनपुट दे सकते हैं एक्सएलआर केबल के थ्रू। इसी तरीके से आपका पूरा कनेक्शन होता है, ठीक है। अब मैं आपको एक छोटा सा लाइन डायग्राम दिखा देता हूँ ताकि उसको आप क्लियरली समझ सको किस तरीके से इसका कनेक्शन होता है। तो दोस्तों अब आपको लाइन डायग्राम के हिसाब से समझाता हूँ कि किस तरीके से इसका कनेक्शन होगा। तो वो यहाँ पे क्रॉसओवर में जाके देखिए, यहाँ पे चैनल वन और चैनल टू के हिसाब से हम लोग इसको नाम दे देते हैं mid one, mid two, low one, low two और हाई वन, हाई टू। तो हाई को अभी यूज़ नहीं करें क्योंकि हम लोग टू वे कनेक्शन कर रहे हैं। हाई अगर कनेक्ट करना होगा तो आप थ्री वे में कनेक्ट करके सेम प्रोसेस यूज़ कर सकते हैं। तो अब क्या करेंगे, सबसे पहले मिक्सर से जो भी आउटपुट आपका आता है दो चैनल के हिसाब से, दोनों चैनल में आपको इनपुट देना है क्रॉसओवर के इनपुट सेक्शन में, ठीक है। लेफ्ट राइट के हिसाब से आप मिक्सर का जो आउटपुट रहेगा वो एक्सएलआर केबल के थ्रू कनेक्ट कर दीजिए। उसके बाद जैसे मिड वन की बारी आई तो मिड वन से आपका जो amplifier का चैनल वन है वहाँ पे आप कनेक्ट कर दीजिए, और मिड टू का भी सेम प्रोसेस है, चैनल टू में कनेक्ट कर दीजिए। इस तरीके से आपको जो मिड का कनेक्शन है कंप्लीट हो जाएगा। अब लो की बात करें तो जो सेकंड आपका amplifier है जो लेफ्ट साइड देख सकते हैं, दोनों में आपको जो लो वन है उसको आप चैनल वन में कनेक्ट कर दीजिए, और जो लो टू है उसको आप चैनल टू में कनेक्ट कर दीजिए जो लेफ्ट साइड के amplifier है। उसी हिसाब से फिर नीचे में जो आपके बेस है उसको कनेक्ट कर दीजिए। दोनों हज़ार हज़ार वाट के बेस अभी हम कनेक्ट कर रहे हैं एग्जाम्पल के तौर पे। अब मिड का बारी आई, अब मिड का बारी आया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हम लोग एक चैनल में दो बॉक्स कनेक्ट कर रहे हैं पाँच पाँच सौ वाट के, तो ये आपके हज़ार वाट हो जाते हैं। उसी तरीके से दूसरे चैनल में भी पाँच पाँच सौ वाट के दो बॉक्स कनेक्ट कर रहे हैं तो ये हज़ार वाट हो गया, तो टोटल दो हज़ार वाट हो गया। इसी हिसाब से आपका जो कनेक्शन है कंप्लीट हो जाता है। बहुत सिंपल कनेक्शन है। सबसे पहले मैं आपको एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूँ। क्या करेंगे, मिक्सर से जो भी आउटपुट आएगा उसको आप जो क्रॉसओवर का इन है इनपुट है उसमें आप कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट करने के बाद आपके दोनों चैनल में इनपुट बराबर आ जाएगा, अपने हिसाब से फ्रीक्वेंसी सेट कर लीजिए। और उसके बाद जो कनेक्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं, लो को जैसे मैंने नाम दिया है चैनल वन का लो वन और मिड वन, और चैनल टू का लो टू और मिड टू, ठीक है। जैसे लो वन है तो लो वन को हमने चैनल वन के इनपुट से जोड़ दिया है। उसी तरीके से लो टू को भी चैनल टू के इनपुट से जोड़ दिया है मिड के amplifier से, और सेम चीज़ लो में भी यूज़ किया, लो बेस के amplifier में भी यूज़ किया गया, सेम प्रोसेस है, ठीक है। तो यही कनेक्शन था, बस इतना सिंपल था और कुछ इसमें बताने की ज़रूरत नहीं है। और अपनी सेटिंग आप अपने हिसाब से साउंड को सुन के कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you.